नमस्कार दोस्तों, मैं uday lad फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी के चहेते चैनल INDIAN murgi palan में। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है murgi palan और दुनिया का सबसे किफायती व्यवसाय भी है murgi palan. तो दोस्तों, आज का यह वीडियो इतना इंटरेस्टिंग और खास है दोस्तों कि आज के वीडियो में दोस्तों आपको एक मशीन दिखाई जाएंगी। आज आपको इस वीडियो में एक प्रैक्टिकल डेमो दिखाया जाएगा कि जो मशीन दोस्तों अंडों में से चूजे निकलती है उस मशीन का आज आपको दर्शन हो जाएगा दोस्तों। और यह मशीन खुद INDIAN murgi palan इस यूट्यूब चैनल से आपसे आपको प्रोवाइड की जाएंगी। तो अगर आपको देखना होगा कि वह मशीन कैसी है और सिर्फ तीन हजार रुपए में यह मशीन आपके पास होगी। भारतवर्ष के किसी भी कोने में अगर आप रहते होंगे दोस्तों तो आपको सिर्फ तीन हजार रुपए में यह सेमी ऑटोमेटिक मशीन मिल जाएंगी। और साथ ही में दोस्तों अगर आपको ऑटोमेटिक मशीन भी चाहिए तो वह भी हम यहाँ पर आपको प्रोवाइड करते हैं। डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया गया है दोस्तों, उस नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं और बेझिझक यहाँ पर मशीन की डिमांड कर सकते हैं। दोस्तों मशीन के कितने हम, हमें शुरुआत में रकम भरनी है क्या है, सभी रूल्स और रेगुलेशंस आपको डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर आप कॉल करके वहां पर जान सकते हैं। तो देखो दोस्तों, आज के इस वीडियो में टोटल सौ अंडों की इस Inquibiter के मशीन को देखा जाएगा। इसमें आपको सौ, दो सौ, चार सौ और पाँच सौ अंडों के सेमी ऑटोमेटिक और ऑटोमेटिक मशीन प्रोवाइड की जाती है। और साथ ही में दोस्तों सबसे बड़ी और इंपॉर्टेंट चीज कि आपको इक्कीस दिनों तक फ्री और फ्री ऑफ कॉस्ट नॉलेज दिया जाएगा। यानी कि आपको जब तक पहली बैच आपकी सफलता से नहीं निकलती तब तक आपसे INDIAN murgi palan यह चैनल कोई भी चार्ज यहां पर नहीं लेगा दोस्तों। और साथ ही में मशीन में कुछ डैमेज आया तो आप रिप्लेस भी उसे कर सकते हैं। और साथ ही में दोस्तों अगर आपके पास desi murgi के, कड़कनाथ के, आर आई आर के, बीबी थ्री हंड्रेड के, ब्लैक एस्ट्रोलॉप के, सोनाली मुर्गी के, यानी कौन से भी मुर्गी के, कौन से भी बटेर के अगर अंडे हो तो दोस्तों उसमें से चूजे निकलते हैं। चूजे कैसे निकालना है इस मशीन से, इसकी जानकारी आपको अलग से दी जाएंगी। लेकिन यह मशीन कैसी दिखती है, इस मशीन में कौन सी कौन सी फैसिलिटीज होती है, सभी जानकारी अगर आपको चाहिए तो आज का यह वीडियो अंत तक देखिए। आप सौ प्रतिशत इस मशीन को देखकर इसकी खरीद कर सकते हैं। और साथ ही में दोस्तों आपके भारतवर्ष यानी हमारा जो टोटल भारतवर्ष है दोस्तों, इसमें इतनी सस्ती मशीन कोई भी आपको सप्लाई नहीं करता है। इसलिए वीडियो अंत तक देखने के बाद आप तुरंत डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर वहां पर मशीन को बुक भी कर सकते हैं।
तो दोस्तों यह वीडियो अंत तक देखिए, पसंद अगर वीडियो आए तो लाइक कीजिए, ज्यादा से ज्यादा हमारे मुर्गी पालक भाइयों को इस मशीन का यह वीडियो सेंड कीजिए। इसलिए आप यहां पर personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, ShareChat का यहां पर इस्तेमाल कर सकते हैं और वीडियो की लिंक शेयर कर सकते हैं। और रही सब्सक्राइब की बात, तो दोस्तों वीडियो के दाएं तरफ निचली साइड को आ जाए, वहां पर एक लाल निशान दिखेगा सब्सक्राइब का, उसको टच करने के बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में आ जाए एक घंटी दोस्तों, उस घंटी को टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दो ताकि आने वाला हर वीडियो आपको वहां पर देखने को मिल सकता है। और साथ ही में दोस्तों कमेंट सेक्शन में आपको कोई दिक्कत अगर होगी तो दोस्तों बेझिझक आप यहां पर वह दिक्कत हम तक पहुंचा सकते हैं। आपकी हर शिकायत यहां पर अगले वीडियो के साथ यहां पर जवाब के साथ दूर की जाएगी। तो चलो दोस्तों जानते हैं और देखते हैं कि 100 अंडों की semi automatic Inquibiter की यह मशीन असल में है कैसी, यह कार्य कैसी करती है। तो अभी हम जानते हैं इस मशीन की टोटल यहां पर कार्य प्रणाली। तो चलो दोस्तों वीडियो की करते हैं शुरुआत। तो देखो दोस्तों यह है 100 अंडों का semi automatic Inquibiter. तो दोस्तों यह जो inquibiter है का यहाँ पर कार्य कैसे करता है और खास करके यह जो inquibiter है दोस्तों, इस inquibiter की क्या विशेषता है कि जो INDIAN murgi palan चैनल आपको कहता है कि हमारे भारतवर्ष में सबसे सस्ता inquibiter जो दिया जा रहा है वह inquibiter देने का श्रेय INDIAN murgi palan इस यूट्यूब चैनल को है दोस्तों। तो आप सभी का सवाल था कि यह inquibiter असल में कैसा है, तो दोस्तों अभी प्रैक्टिकली देखते हैं कि यह semi automatic Inquibiter कैसा है। तो देखो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो यह है वह inquibiter जिसकी कि हम बात कर रहे हैं दोस्तों। तो यह inquibiter है दोस्तों 100 अंडों के लिए जो बनाया गया है, इसमें आप आराम से 100 अंडे डाल सकते हैं। इसमें आप desi murgi के हो, उसके साथ ही आपके पास अगर कड़कनाथ मुर्गी हो, किसी के पास सोनाली मुर्गी है, तो किसी के पास बीबी थ्री हंड्रेड ब्लैक एस्ट्रोलॉप और बटेर के भी अंडे इसमें आप डालकर उसमें से चूजे निकाल सकते हैं। तो देखो दोस्तों अभी इसके अंदर की रचना किस तरह से है और इसका टोटली फंक्शन क्या है ये अभी हम देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कि इसके अंदर आप देख, देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर टेम्परेचर कंट्रोलर भी है, अडाप्टर भी है, उसके साथ मग्गे है और यहाँ पर आप नीचे की साइड को देख सकते हैं पेपर पर अंडे रखे गए हैं। तो इन सभी का और सेंसर में जो बगल में दिया गया है तो इसका काम क्या है, तो असल में सभी चीजें दोस्तों आपको बारीकी से समझाता हूं और उसके बाद दोस्तों कोई दिक्कतें अगर आपको हो तो आप कमेंट सेक्शन भी लिखकर हमें भेज सकते हैं। तो देखो दोस्तों पहले बात करते हैं इसका जो टेम्परेचर कंट्रोलर है। तो दोस्तों पहले क्या करते हैं हम इस टेम्परेचर कंट्रोल को देखने के लिए इसका हम क्या करते हैं शुरू कर देते हैं। तो देखो दोस्तों अभी हमने इसको शुरू कर दिया है। तो यहाँ पर क्या है कि शुरुआत में टेम्परेचर है थोड़ा डाउन दिखाई देगा, लेकिन वो क्या होगा हल्के हल्के तरीके से बढ़ते जाएगा। लेकिन दोस्तों इसमें एक बात समझनी होगी कि असल में जब ये टेम्परेचर बढ़ता है दोस्तों तो इसकी एक हमने लिमिट सेटअप की है, यानी कि आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं। कहने के लिए ये तो मैन्युअली और semi automatic Inquibiter है, लेकिन टेम्परेचर जो है दोस्तों हमने कंट्रोल करके आपको दिया है, इसलिए आपको इसमें कोई भी कार्य या छेड़छाड़ करने की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है। तो अभी आप जब देख पा रहे दोस्तों जो जो बढ़ते जा रहा है दोस्तों, तो इसमें क्या है, आप 40-40 वोल्ट के यहाँ पर बल्ब भी लगा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर दोस्तों जैसे ही टेम्परेचर बढ़ते जाएगा तो यहाँ पर टेम्परेचर की हमने जो लिमिट सेटअप की है दोस्तों, तो सैंतीस दशमलव आठ पर यहाँ पर इसके लाइट ऑफ हो जाते हैं और वहाँ से नीचे आने के बाद सैंतीस दशमलव तीन पर यहाँ पर आप जो है दोस्तों पूरा देखने के बाद समझ सकते हैं कि सैंतीस दशमलव तीन या सैंतीस दशमलव चार पर शुरू होते हैं लाइट, यानी कि वहाँ पर। तो देखो दोस्तों टेम्परेचर अभी ये बढ़ते जा रहा है और ये बढ़ते जब जाएगा जैसे ही सैंतीस दशमलव आठ पर आ जाएगा, देखो अभी यहाँ पर आ चुका है और लाइट बंद हो चुकी है। तो दोस्तों ये क्या है कि आपको सेटअप करने की हमने कोई दिक्कत या जरूरत रखी ही नहीं है, अपने आप सैंतीस दशमलव आठ पर बंद हो गया और सैंतीस दशमलव तीन पर शुरू हो गया, आपने देख लिया। अभी आपको यहाँ पर देखना होगा कि करीब करीब आप देखते जैसे जाएंगे तो सैंतीस दशमलव आठ पर ये अपने आप लाइट बंद हो जाएंगे और उसके बाद जो एलईडी बल्ब है वो जल जाएगा दोस्तों, यानी कि उसकी बिजली स्टार्ट हो जाएंगी। और सैंतीस दशमलव तीन पर यहाँ पर जो एलईडी है वो ऑफ हो जाएगा और जो दूसरे बल्ब है दोस्तों वह स्टार्ट हो जाएंगे। इस तरह की रचना हमने आपको इसलिए करके दी है दोस्तों क्योंकि जो हमारे दोस्त होते हैं उनको सभी रचना खुद से करने को नहीं आती, इसलिए आपको कोई भी दिक्कत नहीं। कहने के लिए सिर्फ ये सेमी ऑटोमेटिक मशीन है। उसके बाद दोस्तों जो बगल में आप एक पंखा देख पा रहे हैं दोस्तों, तो यह पंखा है सबसे इंपॉर्टेंट। आपका कहना होगा सर कि पंखा अगर हम अंदर रखेंगे तो इससे क्या हो जाएगा कि टोटली जो अंदर की रचना है वहां पर जो हवा पास आउट होते रहेंगी और इसमें जो है ठंडा आएंगे। तो वैसा नहीं है दोस्तों, जो यहाँ पर टेम्परेचर अंदर तैयार होता है और साथ ही में जो ह्यूमिडिटी बनती है वह ह्यूमिडिटी हर अंडे तक पहुंचने के लिए इस तरह से रचना की गई है कि हर अंडे को जितनी ह्यूमिडिटी चाहिए और साथ में ही जितनी यहाँ पर टेम्परेचर की आवश्यकता है उतनी यहाँ पर हमने मेंटेन की है दोस्तों, इसलिए आपको यहाँ पर भी कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन यहाँ पर आपको सिर्फ दो कार्य करने होंगे दोस्तों सेमी ऑटोमेटिक होने की वजह से, क्योंकि इसमें रोटर आपको नहीं मिलता है और जिसको रोटर, रोटर के सहित चाहिए दोस्तों उनको ऑटोमेटिक की भी सुविधा हम देते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों अभी आपको मग्गे दिखते होंगे दोस्तों जो कि पानी के लिए यूज किए जाते हैं दोस्तों। तो इनमें क्या करना है आपको दोस्तों, ये दो असल में दो साइड को रखने हैं दोस्तों, यानी कि जो आपका टोटल थर्माकोल बॉडी का जो स्ट्रक्चर है अंदर से उसके दो साइड को आपको रखना है। इसलिए रखना है दोस्तों कि अंडे अंदर अच्छे से बैठ सके, नहीं तो आप बीच में रखेंगे दोस्तों तो अंडे नहीं अच्छे से बैठते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि 18 दिन तक इसमें नॉर्मल पानी रखना है और 18 दिनों के बाद आपको यहाँ पर क्या है गुनगुना पानी रख देना है। बस इतना काम करने के बाद आपका यहाँ पर मग्गों का काम हो जाएगा। और दूसरी बात दोस्तों अंडों के बारे में क्या करना है, तो दोस्तों अंडे के बारे में आपको इतना ही करना है, जो अंडे आप रख रहे हैं दोस्तों उनको आपको मार्कआउट करना है दोस्तों।
जैसे ही आप अंडे पर मार्कआउट करेंगे दोस्तों, तो मार्कआउट क्या करना है कि सुबह अगर सात को आपने मार्कआउट ऊपर से कर दिया तो जो ऊपरी सतह है शाम को सात बजे नीचे जानी चाहिए और दूसरे दिन सुबह के सात को फिर वह ऊपर आनी चाहिए। यानी कि यह रोटेशन सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों। आपको क्या है दोस्तों, यहाँ पर जब आप मशीन खरीद लेंगे तब आपको 21 दिनों तक वहां पर पूरी सुविधा हम वहां पर फ्री ऑफ कॉस्ट आपको प्रोवाइड करेंगे। लेकिन आपको सिर्फ यह दो कार्य करने हैं दोस्तों, बाकी सभी कार्य हमने वहां पर सेट करके दिए। इसलिए दोस्तों अगर आप इस Inquibiter की खरीद करेंगे तो 100% मेरे भारतवर्ष का हर मुर्गी पालक भाई यहाँ पर इसका लाभ उठा सकता है। और भारतवर्ष में दोस्तों इतने सस्ते और किफ़ायती रेट में कोई भी मशीन प्रोवाइड नहीं करता है। इसलिए दोस्तों आप अभी के अभी मशीन को यहाँ पर बुक कर सकते हैं। और दोस्तों और एक बात, 1 जनवरी 2022 के बाद मशीन के रेट बढ़ने वाले, इसलिए दोस्तों डिस्क्रिप्शन में जो नंबर दिया गया है उसका इस्तेमाल कीजिए और जल्दी से जल्दी मशीन मंगा लीजिए। मशीन की जो प्राइस है दोस्तों वह आपको यहाँ पर बताई जा रही है कि मशीन की प्राइस है दोस्तों लगभग पच्चीस सौ रुपये और पाँच सौ रुपये कुरियर चार्ज, यानी कि आपको आपकी मशीन तीन हज़ार के करीब करीब आपके यहाँ के जो नज़दीक का जो तहसील है वहाँ पर मिल जाएगी दोस्तों। तो यह थी दोस्तों वह पूरी मशीन सौ अंडों की कि जिसका इस्तेमाल करके भारत का कोई भी मुर्गी पालक भाई आराम से और आसानी से चूजे निकाल कर murgi palan के व्यवसाय में बढ़ोतरी कर सकता है। तो दोस्तों अगर आपकी कोई समस्या एवं दिक्कत होगी तो आप हमको हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर भेज सकते हैं। और साथ ही में दोस्तों आप एक ही काम कीजिए यहाँ पर कि आप डिस्क्रिप्शन में जो नंबर दिया गया है उस नंबर पे कॉल करके या व्हाट्सएप करके वहां पर मशीन बुक कर सकते हैं। तो दोस्तों आप सभी के व्यवसाय के लिए बेस्ट ऑफ लक और शुभकामनाएं। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूरतमंद दोस्तों के पास भेजने के लिए शेयर कीजिए। और साथ ही में दोस्तों यहाँ पर सब्सक्राइब आपसे रह गया होगा तो कृपया वीडियो की दाईं तरफ निचली साइड को आने के बाद लाल निशान को टच कर दीजिए, जिससे कि जो रंग बदल जाएंगे दोस्तों, और बगल में एक घंटे आएंगे उसको टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को अगर ऑन करते हैं तो आने वाला हर वीडियो आपको देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों ऐसा एक नया वीडियो लेके मैं आपका दोस्त uday lad आप सभी के चहेते चैनल INDIAN murgi palan में आपको सदैव मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर मुर्गी पालक भाई का तहे दिल से बहुत बहुत आभार।